तो सर मैम को कितना आराम है? आप भी देखते होगे आपने इनकी पहले भी हालत देखी है और अब में कितना सुधार है?
पहले से ज़्यादा सुधार है अभी इनमें। पहले जैसे कि पाम उठा के नहीं चलते थे, पाम घिसता था इनका तो अब ये उठा के चलते हैं पाम और सपोर्ट की बहुत कम ज़रूरत है अभी इनको।
इससे जैसे आपको सर्वाइकल की प्रॉब्लम थी तो इससे क्या साइड इफेक्ट होते हैं शरीर में क्या क्या प्रॉब्लम होती है?
ये पूरा पेन रहता था यहाँ से कमर तक।
ओके।
उससे ना तो सो सो पाते थे ना बैठ पाते हैं ज़्यादा टाइम तक बैठना भी नहीं हो पाता था। अब काफ़ी आराम है।
इससे सर्वाइकल से मेरे ख्याल से सिर में चक्कर रहता है।
हाँ हाँ चक्कर भी आता है सिर में स्वेलिंग भी आई थी काफ़ी स्वेलिंग भी हो गई थी पूरी बॉडी पे।
हाँ।
अस्सी परसेंट आराम है। पहले कई बार इलाज करा चुके हैं इनका अलीगढ़ में।
अच्छा।
कम से कम एक लाख रुपए खर्च कर चुका हूँ मैं।
डॉक्टरों के पास।
है नवीन कुमार है मेरा नाम नजफगढ़।
नाम बताइए सर पहले आप कहाँ से आए हो? नजफगढ़ से।
हाँ जी डिफेंस में फौजी हूँ मैं जी।
तो हुआ क्या था सर आपको?
मेरे को एल फोर एल फाइव में डिस्क में दिक्कत थी जी।
अच्छा।
तो पहली बार आया था मैं बिल्कुल बहुत रिलैक्स मिला था बहुत आराम मिला था। तो अभी मैं छठी बार आया हूँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ अभी। वैद्य जी सिकाई करनी पड़ती है पाँच छः बार सिकाई करो चार पाँच बार सिकाई करो और वैद्य जी भी पूरी करते हैं मेहनत।
अच्छा।
मेरे गोडे से बिल्कुल नहीं चला जाता था मैं गोडे होकर चलती थी पैर ऐसे कर करना। अब मेरा नाम बाला रोहतक से।
नाम क्या ताई? और कौन से गांव ताई है? रोहतक से।
हाँ जी।
तो सारे दर्शकों ने प्रियंका कोहाड़ की राम राम। और इस समय हम मौजूद है चरखी दादरी में, जहां पर आपको एक वीडियो पहले भी बनाई थी। बार बार हमारे दर्शकों के फ़ोन भी आ रहे हैं एक देसी वैद्य की, जो कि श्याम फूल वैद्य है, हर प्रकार का इलाज करता है। तो बहुत सारे दर्शक पूछते भी हैं कि यहाँ पर आने के बाद आराम होता है कि नहीं होता है। तो आज हमारे साथ यहाँ पर जो दूर दूर से आए हैं लोग यहाँ पर देसी वैद्य के पास, तो उनसे पूछेंगे कि कितनी बार आ चुके हैं, उनको कुछ आराम लगा या नहीं लगा, तो सारी बातें करेंगे हम। देखो हमारे साथ ये कहाँ से आए पूछते हैं। बताया जा रहा है कि ये बिल्कुल पहले बहुत बीमार थी, तो अब खुद चल के ये यहाँ पर आई है तीसरी चौथी बार शायद, लेकिन पूछेंगे सारी डिटेल की कौन सी बार आई है, कितना आराम है। राम राम मैडम जी, क्या नाम आपका? शुभ?
आशा।
कहाँ से आए हो आप?
गुड़गांव से।
गुड़गांव से।
हम्म,
तो कौन सी बार आए हो यहाँ पे?
मैं छठी बार।
छठी बार आए हो।
हाँ हाँ।
तो मतलब क्या दिक्कत है आपको?
पैरों में सेंसिटिविटी ख़त्म हो गई थी, मूवमेंट ही नहीं था।
अच्छा।
अब है पहले से।
तो फिर पहले आप चल नहीं पा रहे थे?
हाँ बहुत मतलब मुश्किल था चलना, अब थोड़ा है रिलैक्स पहले से।
अच्छा। तो जैसे अब आप अपने खुद पैरों पे खड़े हो, तो पहले ऐसे हो जाते थे खड़े?
हाँ खड़ी तो होती थी पर ज़्यादा सपोर्ट की ज़रूरत पड़ती थी।
तो अब कम सपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है।
हाँ हाँ कम किया।
तो मतलब आपको लगता है कि आराम पूरा होता है यहाँ पे?
हाँ पहले से तो है पूरा। हाँ पूरा तो जब होगा जब।
पहले से तो है। देखो आराम है मेरे ख्याल से, तभी इसलिए आप आए हो यहाँ पे।
हाँ हाँ। पहले कई जगह ट्राई किया है मैंने, पर कहीं रिलैक्स मिला नहीं। शुरू में लगता है क्या हो जाएगा, पर आगे नहीं हुआ फिर कभी।
तो यहाँ पे आपको लगता है हो जाएगा?
हाँ पॉजिटिव पॉजिटिव एनर्जी मिल रही है मुझे यहाँ से आके, लग रहा है।
क्योंकि हमारे बहुत सारे दर्शक पूछते हैं कि आराम होता है या नहीं होता है। देखो हम तो इलाज करवाते नहीं है खुद, लेकिन जो इलाज करवाते हैं उन्हीं से बात करके पता चलेगा कि आराम हुआ या नहीं हुआ।
हाँ नहीं। हाँ यहाँ के पॉजिटिव वाइब मिलती है मुझे, मैं फील करती हूँ। मतलब लगता है अंदर से कई चीज़ें ऐसी हैं जो मतलब हम एक्सप्लेन नहीं कर सकते।
बिल्कुल।
पर मुझे लगता है पॉजिटिव एनर्जी मिल रही है मुझे।
मिल रहे हैं।
हाँ जी हस्बैंड है।
तो ये आपके साथ? अच्छा नमस्कार सर।
नमस्कार मैम।
तो आपका नाम क्या है सर?
नैन सिंह।
मैम आराम से।
कोई नहीं।
तो सर मैम को कितना आराम है? आप भी देखते होगे, आपने इनकी पहले भी हालत देखी है और अब में कितना सुधार है।
पहले से ज़्यादा सुधार है अभी इनमें। पहले जैसे कि पाम उठा के नहीं चलते थे, पाम घिसता था इनका, तो अब ये उठा के चलते हैं पाम और सपोर्ट की बहुत कम ज़रूरत है अभी इनको।
चलो मैम दुआ करते हैं कि आप जल्दी से ठीक हो जाओ और फिर मिलेंगे आपसे। तो यहाँ पर और भी बहुत सारे जो इलाज के लिए आए हुए हैं, इनसे बात करेंगे। देखिए इधर भी एक मैम। राम राम मैम जी।
राम राम।
कहाँ से आए हो आप?
अलीगढ़ से।
दिल्ली के पास?
अलीगढ़ हाथरस के पास।
अच्छा तो कौन सी बार यहाँ पे आए हो पहले ये बताइए।
मैं चौथी बार आई हूँ।
तो प्रॉब्लम क्या थी?
सर्वाइकल है।
तो कितना आराम हुआ?
एट्टी परसेंट हुआ है।
एट्टी परसेंट।
हाँ।
अब और भी बार आना है यहाँ पे आपको?
अब तो मना किया है, अब तो नहीं आना है।
मना किया है तो मतलब टोटली आराम है।
अब हाँ आराम है।
ये आपके साथ हस्बैंड आपके?
हाँ। नहीं, जीजा जी।
अच्छा जीजा जी हैं। नमस्कार सर।
नमस्कार जी।
आपका नाम क्या है सर?
विनय।
तो सर आपको भी कोई प्रॉब्लम थी या आप मैम को दिखाने आए हो?
मैम को ही दिखाने आया था मैं।
तो मैम को आराम है?
हाँ बिल्कुल आराम है, चार बार से मैं ही आ रहा हूँ।
क्योंकि देखो साथ में आता है उनको भी पता चलता है कि आराम है या नहीं है।
हाँ अस्सी परसेंट आराम है, पहले कई बार इलाज करा चुके हैं इनका अलीगढ़ में, कम से कम एक लाख रुपए खर्च कर चुका हूँ मैं टोटल।
अच्छा। डॉक्टरों के पास। तो मैम वैसे जैसे आपको सर्वाइकल की प्रॉब्लम थी तो इससे क्या साइड इफ़ेक्ट होते हैं शरीर में, क्या क्या प्रॉब्लम होती है?
ये पूरा पेन रहता था यहाँ से कमर तक।
ओके।
उससे ना तो सो सो पाते थे, ना बैठ पाते हैं। ज़्यादा टाइम तक बैठना भी नहीं हो पाता था। अब काफ़ी आराम है।
इससे सर्वाइकल से मेरे ख्याल से सिर में चक्कर रहता है।
हाँ हाँ चक्कर भी आता है, सिर में
स्वेलिंग आ जाती है।
हाँ।
स्वेलिंग भी आई थी, काफ़ी स्वेलिंग भी हो गई थी पूरी बॉडी पे।
तो देखो कई बार है ना हमारे दर्शक जब पूछते हैं कि आराम हुआ या नहीं हुआ, तो हमारे दर्शकों को क्या कहना चाहोगे?
आराम है, काफ़ी आराम है और हंड्रेड परसेंट भी होगा, अभी एट्टी परसेंट है तो हंड्रेड परसेंट भी होगा।
बिल्कुल।
हाँ।
हेलो मैम, आप कहाँ से हो?
हाय मैं तो इनको दिखाने आई हूँ।
अच्छा दिखाने आए हो आप, इनके सिस्टर हो क्या?
मैं ही पहुँची थी।
अच्छा वैसे आपको पता कैसे चला?
मैंने इनको सर्च किया था यूट्यूब पे।
अच्छा यूट्यूब पे पता चला आपको, तो फिर यहाँ पे पहुँचे आप।
फ़ोन किया था पहले लोकेशन ली का ट्राई करते हैं इतनी जगह दिखाया एक बार।
अच्छा अच्छा अच्छा। तो एक बार और।
एक बार एक जगह कहीं कहीं भी जाओ तो कोशिश करते हैं कि हम जहाँ से ठीक हो जाएँ।
अरे एक मैडम हमारे हरियाणा में एक बात कहा रखी, जब तक चला ना कसर नहीं छोड़नी चाहिए, तो कसर नहीं छोड़ना, दिखानी चाहिए।
चौथी बार है हम यहाँ पे, पहली बार कुछ लगा कि हाँ थोड़ा रिलैक्स है, ये सारी गर्दन स्वेलिंग वेलिंग। मैंने कहा इतनी जगह
नहीं, सर्दियों में स्वेलिंग आ जाती थी, काफ़ी स्वेलिंग हो जाती थी, अब नहीं है।
इतनी जगह दिखाया है एक जगह और सही कोशिश कर लेते हमारे यूपी में।
सही बात है। आपकी छोटी बहन है?
मेरी भाभी जी हैं ये।
भाभी जी? अच्छा।
ये मेरे हस्बैंड हैं।
अच्छा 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 अच्छा। तो ये तो साड़ा है इनकी।
<laughs> भाई ज़्यादा बिज़ी रहता है तो हम तो यहीं रहते हैं एनसीआर में तो यहाँ से पास पड़ता है, वहाँ तक छोड़ जाता है, फिर हम लोग दिखा ले जाते हैं।
साड़ी नहीं साड़ा है। अच्छा अच्छा अच्छा। चलो देखो। अच्छा अच्छा अच्छा। चलो पहली बार आराम लगा तभी तो दोबारा आए फिर।
हाँ।
हाँ थोड़ा सा रिलैक्स लगा, फिर जैसे इन्होंने सिकाई विकाई सब कुछ उस हिसाब से बताया, ऐसे ही किया सारा सब कुछ तो काफ़ी रिलैक्स है, स्वेलिंग वेलिंग भी सारी।
अरे एक देसी भाषा में कोई तो सर्वाइकल का दर्द आर बैठा दे है।
दो साल से परेशान थी।
हाँ बिल्कुल आर बिठा दे हैं कसुती
मतलब पढ़ाई रहना कुछ भी अपने बच्चों को भी नहीं देख पाती थी इतना डॉक्टर साहब ने पट्टा भी
बाँध दिया।
पट्टा भी बाँध दिया ना ऐसे घूमना है ना ऐसे घूमना है।
लेकिन अब तो ठीक लग रही है मेरे को भी क्योंकि दिख रहा है स्माइल से ही पता चल रहा है कि हाँ क्योंकि बंदा जब दर्द में हो ना तो स्माइल नहीं आती निकल के।
एक बार एक महीने बाद एक बार और आएँगे।
अच्छा।
जो ट्वेंटी परसेंट है ना वो भी ठीक होना चाहिए।
बिल्कुल क्योंकि पता है क्या करते हैं कुछ लोग पूरा इलाज नहीं लेते आराम हो गया छोड़ो चल जाएगा काम।
नहीं हमें पहली बार आराम लगा सोचो हम कितनी दूर से आते हैं।
बिल्कुल
अलीगढ़ का नाम सुना है यूपी में?
बिल्कुल।
वहाँ से।
तो हरियाणा में आते हो यूपी से?
एनसीआर गुड़गांव इधर से घूम के जब
हाँ वही तो।
उस हिसाब से तो तीन से साढ़े तीन सौ किलोमीटर
आते हैं। साढ़े तीन सौ किलोमीटर पड़ता है।
देखो जब हमें मतलब जो इलाज करवाना होता है कहते हैं दिल्ली दूर नहीं है।
हाँ तो दिल्ली तो दूर नहीं है दिल्ली से ही आए हम तो नोएडा से।
तो यहाँ भी दूर नहीं है <laughs> और आराम लगना चाहिए।
देखो फ़ायदा है तभी आए हम अच्छा एक बार और आएँगे।
बिल्कुल।
ये ट्वेंटी परसेंट है ना ये भी ठीक होना चाहिए।
चलो ठीक है। आपकी भाभी जी स्वस्थ रहे खुश रहे और स्माइल करती रहे। <laughs> तो यहाँ पर और भी लोग एक ताई जी है ताई जी से बात करेंगे। नाम बताइए सर पहले आपका कहाँ से आए हो?
नवीन कुमार है मेरा नाम नजफगढ़।
नजफगढ़ से।
हाँ जी डिफेंस में फौजी हूँ मैं जी।
तो हुआ क्या था सर आपको?
मेरे को एल फोर एल फाइव में डिस्क में दिक्कत थी जी।
अच्छा।
तो पहली बार आया था मैं बिल्कुल बहुत रिलैक्स मिला था बहुत आराम मिला था। तो अभी मैं छठी बार आया हूँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ अभी। वैद्य जी सिकाई करनी पड़ती है पाँच छः बार सिकाई करो चार पाँच बार सिकाई करो और वैद्य जी भी पूरी करते हैं मेहनत ठीक हो जाते हैं बिल्कुल।
तो सर जैसे आपकी कमर में दर्द था तो आपको मुड़ने में खड़े होने में बैठने में भी दिक्कत होती होगी?
हम्म। अब कोई दिक्कत नहीं है मैं एक रोज़ सौ डेढ़ सौ किलोमीटर गाड़ी भी चलाता हूँ जी।
पहले थी? अच्छा तो पहले तो बहुत प्रॉब्लम आती होगी इस वजह से।
नहीं पहले बहुत प्रॉब्लम थी मैं दीवार पकड़ के चलता था।
अच्छा तो अब बिल्कुल कौन सी बार आए हो सर?
बहुत बहुत। अब बिल्कुल फिट हूँ। मैं आया हूँ छठी बार आया हूँ अभी।
लेकिन आराम पूरा है।
पूरा मैं दो तीन बार में ही ठीक हो गया था।
अच्छा तो अब आगे भी आना आपको?
आगे मैं आता रहूँगा मेरी जो रीढ़ की हड्डी थी वो थोड़ी टेढ़ी थी मैं टेढ़ा चलता था थोड़ा एक पैर से।
अच्छा।
तो उसकी वजह से मैं मैं जब तक ठीक नहीं हुआ मैं आता रहूँगा। अब प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है यहाँ पे आने से।
और ये भी आपके साथ में?
हाँ मम्मी मदर है मेरी।
अच्छा नमस्ते आंटी जी।
नमस्ते।
क्या नाम आंटी जी?
मेरा नाम कृष्णा है।
तो आंटी जी मतलब आपने तो पता है कि लड़के के इतना दर्द था तो अब कैसा
अब अब बिल्कुल ठीक लग रहा है मेरे को।
ठीक लग रहा है? और जब बच्चे को दर्द हो जाता है तो माँ बाप से पीड़ा सहन नहीं होती।
हाँ अच्छा लग रहा है। ना नहीं सहन होती है ये। ये तो बिल्कुल नू हो गया था बिल्कुल ही नू झुका पड़ा था।
अच्छा बिल्कुल टेढ़ा हो गया था।
हाँ पाँच छः दिन में हाँ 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 मालिश भी करी इसकी और ईंट से सिकाई भी करती है दिन में पाँच छः बार।
तो ये कमर का दर्द क्या अगर माड़ा हुआ है। हम्म, अच्छा। तो कुछ मतलब कुछ मेहनत वैद्य जी ने की कुछ आपने की?
हाँ कुछ मेहनत उन्होंने करी कुछ हम कर रहे हैं।
हाँ जैसे जैसे आपको बताया गया।
हाँ।
मैंने सफल हुई है।
हाँ मेहनत सफल हो गई नहीं ठीक है।
हाँ हाँ। तो आप भी साथ में हो क्या?
नहीं नहीं।
मैं तीसरी बार आई हूँ।
अच्छा।
मेरे गोडे से बिल्कुल नहीं चला जाता था मैं गोडे होकर चलती थी पैर ऐसे कर कर अब मेरा नाम बाला रोहतक से।
नाम क्या ताई? और कौन से गाँव ताई है? रोहतक से।
हाँ जी।
तो इब गोड्डा में आराम से?
हाँ मेरे गोडे में आराम है।
दोनों गोड्डा में दिक्कत हुई थी एक में?
नहीं एक ही में थी ज़्यादा।
अच्छा। के चोट चाट लगी थी और दिक्कत हो गई थी?
नहीं वैसे ही नु करे थे भाई इसमें थोड़ी ही प्रॉब्लम ज़्यादा हो रही है जो नुका छे गैप हो गया इसमें।
अच्छा मतलब बैठने उठने में दिक्कत आया करती, दर्द भी रहा करता।
हाँ जी। बैठने उठने में इतनी दिक्कत आ करती ई पहले पैर नहीं मुड़ा करता मेरा ये भी इतना पैर मुड़ जा।
अच्छा मुड़ जाए तो उकड़ू बैठने का जुगाड़ हो गया।
हाँ जी। हाँ उकड़ू बैठने का जुगाड़ हो गया।
हो गया।
हाँ।
<laughs> तो ताई रोहतक तारी है।
हाँ रोहतक तारी है।
नमस्कार जी।
नमस्कार जी।
क्या नाम है?
आशु नाम है जी।
आप कहाँ से आए हो?
रोहतक से ही है मेरी मदर को लेके साथ में।
आपकी मदर है?
जी जी।
अच्छा तो आंटी को आराम है?
जी बिल्कुल आराम है जी।
अच्छा।
मैंने काफ़ी जगह दिखाया था रोहतक इनको बट कोई आराम नहीं था। वही पैरों में गोड्डों में ही ज़्यादा दिक्कत घुटने में ज़्यादा प्रॉब्लम रहती थी।
गुड इसमें।
नहीं नहीं चला जाता था।
तो मतलब अब कितनी बार आ चुके हो आप?
तीसरी बार है अभी।
तीसरी बार है तो कितना आराम है तीसरी बार में?
हाँ जी। हाँ, ये लगा लो सत्तर परसेंट आराम है अभी।
तीस परसेंट बाकी है।
बिल्कुल।
तो आपको लगता है तीस परसेंट पूरा हो जाएगा?
हाँ अभी सत्तर हो गया तो तीस भी हो ही जाएगा।
बिल्कुल, ये तो है ही।
जी मैम।
<laughs> तो ये देखिए यहाँ पर मतलब जितने भी पेशेंट आए हुए हैं, जितने भी मरीज आए हुए हैं, सबसे बात की है। और आप देख भी सकते हैं कि किस किस प्रकार के, अब अंदर चलेंगे, एक बार वैद्य जी से बात करते हैं, वैद्य जी से बात करके और उनसे प्रॉपर लोकेशन ही आगे, क्योंकि बार बार हमारे दर्शकों के फ़ोन आते रहते हैं, पूछते रहते हैं कि यहाँ की प्रॉपर लोकेशन क्या है, क्या फ़ोन नंबर है। तो अभी भी वैद्य जी लगे हुए हैं। एक आंटी से और बात कर लेते हैं। नमस्ते आंटी जी, क्या नाम है?
हाँ जी निर्मला।
निर्मला। निर्मला आंटी कहाँ से आए हो?
हाँ जी। मैं दिल्ली से।
दिल्ली से। क्या प्रॉब्लम है
मेरे पैरों में दर्द है घुटने में।
इनमें?
हाँ जी।
तो कितने दिन से आ रहे हो आप यहाँ?
मैं तो दूसरे दूसरी बारी आई हूँ।
तो दूसरी बार आए हो, आराम है?
हाँ जी। हाँ हल्का तो है।
हल्का तो है, तो अभी आगे भी आना है।
हाँ जब तक हाँ।
हल्का आराम है तो आगे आओगे, आराम नहीं होगा तो क्यों आओगे?
सही बात है।
तो आंटी दिल्ली से आई है, ये आपके साथ है?
हाँ जी। हाँ मेरा बेटा है छोटा।
नमस्ते, क्या नाम है?
हाँ। गौरव।
गौरव। तो गौरव जी, आपकी मम्मी को आराम है पहले से?
हाँ पहले से तो आराम है।
तो पहले जैसे आंटी के इनमें घुटनों में दर्द था तो क्या प्रॉब्लम आती थी?
चलने में दिक्कत होती काफ़ी बैठने उठने में लेटने में बहुत दर्द रहता था।
बैठने उठने में भी होती होगी।
हम्म।
तो अभी दूसरी बार लेके आए हो, तो हो जाएगा आराम?
अभी दूसरी बार लेकर आया मैं। कोशिश तो है।
कोशिश दो बार में बता रही आंटी के आराम है।
हाँ काफ़ी जगह लेके जा चुके हैं हम। हाँ। यहीं आराम आया बहुत जगह घूमे हम।
अच्छा, पहले भी बहुत सारी जगह दिखाया है।
पहले भी बहुत जगह गए हैं हम।
मेरे दस बारह साल से परेशान।
दस बारह साल से हाँ जी।
अच्छा, तो अब तो आंटी लगे हुए मेरे को चंगे हो रहे हो आप बिल्कुल।
हम्म।
<laughs> नहीं चंगे ना अभी चल चलने में परेशान हूँ।
थोड़े दिन में दौड़ में शामिल करवा देंगे आपको।
हाँ जी।
एक महीने का कोर्स है।
चार हफ्ते बोला मैं।
चलो आंटी शुभकामनाएं, आप जल्दी ठीक हो जाओ। तो वेद जी से बात करेंगे। अच्छा यहाँ पे नमस्कार जी, क्या नाम है?
नमस्कार जी। मंजू जी।
मंजू जी, कहाँ से आए हो?
मैड़ा से।
मेड़ा से। क्या प्रॉब्लम आपको?
कमर में दर्द है।
कमर में दर्द है?
हाँ।
पहली बार आए हो क्या?
ना तीसरी बार आए।
तीसरी बार। तो कितना आराम है?
अच्छा आराम जी सत्तर परसेंट आराम।
अच्छा आराम है। तो ये कमर में दर्द है, पहले भी कहीं और दिखाया है?
नहीं जी उरे आए।
पहली बार यहीं पे आए हो। और ही बताओ एक बार क्या दिक्कत?
कमर में दर्द था जी पेट सार पाँव में दुखण लग गए।
अच्छा, पैरों में भी।
हाँ।
इनकी एल फोर फाइव नस जाम थी बिल्कुल।
अच्छा, तो बैठने उठने में
हाँ जी बैठे ना जाया कर ना को डोए जाया कर।
अच्छा अच्छा, तो अब लग रहा है आपको आराम?
हाँ आराम है।
तो बैठने उठने में कोडे में जैसे अभी थोड़ी कम दिक्कत है, लगता है आराम हो जाएगा पूरा?
कम दिक्कत है। हाँ आराम हो गया।
बहन जी बताओ कितना आराम है? पचास परसेंट साठ परसेंट अस्सी परसेंट।
सत्तर परसेंट सत्तर परसेंट आराम है।
कमर का दर्द तो बिल्कुल कसुता हुआ बिठा दे है। <laughs> तो एक बारी हम बैठो सर, आप बैठो। नमस्कार सर।
नमस्कार जी।
देखो सर, हमारे दर्शकों के बहुत फ़ोन आते हैं, दड़ा दड़ाते हैं। एक तो ये पूछते रहते हैं आराम होता है कि नहीं होता है। आज तो हमने दर इनके जो यहाँ पर मरीज है उन्हीं से बात करवा दी है।
ऐसा है मैडम मेरे से मत पूछो।
अच्छा।
जो आ रहे हैं यहाँ बंदे दूर दराज से आ रहे हैं।
नहीं सर, हम आपसे बात करने से पहले पूछ के आए हैं, लेकिन सर एक पहले तो आप ये बता दीजिए हमारे दर्शकों को कि किन किन चीज़ों का इलाज होता है टोटल।
हाँ हाँ उनसे पूछो। मेरे पास है जी गोड्डे का सर्वाइकल का और डिस्क का।
हम्म, तीन चीज़ गारंटी से इलाज, क्योंकि सर देखो है मैं बात अच्छा
गारंटी से इलाज है। हाँ। गैस कब्ज गैस कब्ज और शुगर। देसी दवाई देते हैं इसमें।
तो सर एक बार प्रॉपर लोकेशन ही आके बताना।
लोकेशन है जी चरखी दादरी से तीन किलोमीटर दूर गाँव की कड़ा।
अच्छा।
रेलवे फाटक के पास लंबरदार पोल्ट्री फार्म। ये लोकेशन है जी।
एक सर मतलब लोग पूछते रहते कई बार लोकेशन पता नहीं चलती, तो इसलिए आपसे पूछना ज़रूरी था कि यहाँ की प्रॉपर लोकेशन क्या है।
हमारे हमारे नंबर पे व्हाट्सएप करो आप, उस नंबर पे लोकेशन मिलेगी और प्रोफ़ाइल खोल के देखोगे तो लोकेशन मिल जाएगी, एड्रेस और लोकेशन प्रोफ़ाइल के अंदर व्हाट्सएप के में।
ओके सर। सर एक वहाँ पे हमने पहले वीडियो बनाई थी तो वो अलग लोकेशन थी, अब फ़िलहाल यहाँ पे है तो यहाँ पे लोकेशन चेंज क्यों की गई?
यहाँ वहाँ जी गाड़ी खड़ी करने के लिए जगह नहीं थी, दुकान छोटी थी मेरी, जाम लग जाता था।
जी हाँ, रोड की जगह थी,
हाँ रोड की जगह थी, साथ में स्कूल था, स्कूल की वजह से जाम लग जाता हुआ।
स्कूल था, तो अब मरीजों को कोई तकलीफ परेशानी ना हो इसलिए यहाँ पे लोग।
बहुत खुश हैं जी मरीज़ यहाँ।
अच्छा,
हाँ लोकेशन देख के बहुत खुश हैं, खुली जगह है।
खुली जगह है, खुली हवा है, खुली जगह है और आराम से बैठ सकते हैं।
हाँ बिल्कुल जी।
तो कहाँ कहाँ से आपके पास पेशेंट आ रहे हैं?
राजस्थान, दिल्ली, एमपी, यूपी, महाराष्ट्र, झारखंड, अभी भी झारखंड का पेशेंट रुक रहा है यहाँ, पाँच दिन से मेरे पास है।
अच्छा, और ये सर यहाँ पे बैठे हुए ये कहाँ से आए हैं?
कुछ सूरतगढ़ से तो रहा जी, इसका तो लोकल है।
अच्छा, क्या दिक्कत थी सर को?
इसको जी सर्वाइकल था, हाँ, बहुत ज़्यादा सर्वाइकल था जी,
हाँ सर्वाइकल था।
जी, चक्कर आते थे।
चक्कर आते थे इसको।
नमस्कार सर, क्या नाम है सर?
नमस्कार जी जितेंद्र है जी।
कौन सा गांव बताया सर ने?
स्वरूपगढ़ गांव है जी चरखी दादरी से बीस किलोमीटर दूर।
क्या सर्वाइकल का दर्द है सर?
सर्वाइकल थी जी बहुत ज़बरदस्त कई जगह पर दिखा लिया था हॉस्पिटल भी बहुत से देसी वैद्यों के पास भी बाकी कहीं आराम नहीं हुआ था। वैद्य जी ने पहली बार आते ही देख के ये बता दिया था कि आपको दो बार में ठीक कर देंगे और वैद्य जी ने वो ठीक किया दो बार में। वो बिल्कुल ठीक हूँ जी लेफ़्ट साइड सुन्नापन रहता था मेरे और काफ़ी प्रॉब्लम रहती थी।
तो अब आप ठीक हो बिल्कुल?
आपकी मम्मी को लेके आ रहे हैं अभी
तो अब सारी प्रॉब्लम,
बिल्कुल सही हूँ अब मैं मेरी मम्मी को लेके आया हूँ उनका गोडे में दिक्कत थी।
तो मतलब आप बिल्कुल ठीक हो, मम्मी को लेके आए हो तो वैद्य जी की मतलब दुआ काम करती है दवा,
मैं बिल्कुल ठीक हूँ जी बिल्कुल ठीक हूँ बिल्कुल। हाँ बिल्कुल जी दवा काम करती है वैद्य हाँ बिल्कुल जी मम्मी को लेके।
तो इसलिए आप मम्मी को लेकर आए।
अब जी मैडम ये बंदा झारखंड से, आओ जी इधर आओ आप, मेरे पास रुक गए पाँच दिन से।
ना सर आना सर, इधर आना एक बार। यहाँ पर रुके हुए हैं।
हाँ।
नमस्कार सर, क्या नाम है सर,
हाँ जी नमस्कार। मेरा नाम मेहताब मलिक है।
कहाँ से हो सर?
मैं जमशेदपुर झारखंड से हूँ।
तो सर पहले तो ये बताइए आपको प्रॉब्लम क्या आई हुई है?
प्रॉब्लम घुटने में तकलीफ़ थी, चलने उलने में काफ़ी दिक्कत हो रही थी।
तो यहाँ आने के बाद तो जमशेदपुर तो काफ़ी दूर है, आना जाना तो संभव नहीं है, क्योंकि दो तीन बार तो आनी पड़ेगी। तो वैद्य जी बोले ठीक है यहीं पर ठहर जाओ तो खाने पीने की हर तरह की व्यवस्था इन्हीं की तरफ़ से है और अच्छी तरह से मान सम्मान के साथ रख करके इलाज करके सोमवार के दिन चले जाएँगे और मेरा करीबन सब कुछ ठीक ही हो गया है, ऐसा कुछ नहीं है। थोड़ा उठने बैठने में दिक्कत है तो वो मालिश और सेकाई घर पे करेंगे तो वो भी ठीक हो जाएगा।
मतलब अभी आराम है।
बिल्कुल ठीक है, हाँ आराम है, चलने फिरने में कोई दिक्कत नहीं है।
कितने दिन हो चुके हैं सर यहाँ पे आपको आए?
छः दिन हो गए।
छः दिन हो चुके हैं।
है ना जी।
तो मतलब कोर्स पूरा?
चलिए अल्टरनेटली जो है वो कर रहे हैं, एक दिन छोड़ के एक दिन छोड़ के वो।
तो सर इससे पहले आपने कहीं पे इलाज करवाया?
आ, नहीं, इससे पहले तो मैं नहीं इलाज कराया, ऐसे बैठाया नहीं गया, मैं सिर्फ दवा खा रहा था।
अच्छा, डॉक्टरों की दवाई खा रहे थे।
दवा नहीं नहीं, जड़ी बूटी की दवा खा रहा था।
ओके।
शिवपाल की जो है, शिवपाल है ना, वो मोदी ग्रुप की आती है, गोलियाँ आती है, वो जड़ी बूटी की गोलियाँ आती हैं, शिवपाल के मैं खा रहा था और तेल भी मालिश कर रहा था, तो उससे आराम तो हुआ लेकिन उतना स्थायी तौर से नहीं, क्योंकि ये तो बैठाने वाली बात है ना।
हम्म हम्म।
तो हड्डियों में कुछ अगर कुछ आ जाती है, मोच आ जाती है तो बैठाने पड़ेगी तभी ठीक होगी ना, केवल मालिश से तो होने वाली नहीं है।
बिल्कुल।
तो मालिश बैठा दिए वैद्य जी तो अभी बिल्कुल राहत हो गया है, बिल्कुल आराम है।
बिल्कुल, धन्यवाद सर। तो ये देखिए यहाँ पर जो मरीज आए हुए हैं, जो पेशेंट आए हुए हैं, उनसे हमने बात की है और उनसे बात करने के बाद आपको भी पता चल गया होगा कि किस बंदे को कितना आराम हुआ है, हमें बताने की ज़रूरत नहीं, और कहाँ कहाँ से लोग आए हैं ये भी आपको पता चल गया है। तो आपको भी अगर वैद्य जी से मिलना है तो स्क्रीन पे आपको नंबर दे दिया गया है और लोकेशन, प्रॉपर लोकेशन है जो यहाँ की, वो वैद्य जी ने आपको बता दी है। तो तस्वीरों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो इससे बीमारी से परेशान है, बीमारी से ग्रस्त है, वैद्य जी के पास आके तुरंत इलाज करवा सके और उनको भी आराम मिल सके। फिर मिलेंगे, जय हिंद।